Goals of cross cultural research. चार बेसिक गोल हैं Cross Cultural Psychology के: description, interpretation, prediction and management. ये साइकोलॉजी के जनरली साइंटिफिक साइकोलॉजी के यही चार गोल हैं। डिस्क्राइब, जब कोई फैमिली बाप घर आता है और वो मिल के खाना खाते हैं तो आप उसे डिस्क्राइब कर रहे हैं, या बच्चे स्कूल में आपस में दोस्ती कैसे करते हैं उसे डिस्क्राइब कर रहे हैं। बाज़ारों में लोग जब कुछ ख़रीद रहे होते हैं तो उनकी गुफ्तगू क्या होती है। अब ये एक फिल्म की तरह होता है डिस्क्रिप्शन, आप वो देखते हैं, ऑब्जर्वेशन पे बेस्ड करते हैं और उसका नक्शा खींचते हैं, तो ये तो डिस्क्रिप्शन है। इंटरप्रिटेशन कि ऐसा क्यों हो रहा है, उसकी कोई एक्सप्लेनेशन क्यों कि ऐसा है। एक साइकोलॉजी की थ्योरी है कि ये ऐसा इसलिए हो रहा है कि इसको इसने किसी को ऐसा करते देखा होगा, तो बच्चे मारना सीखते हैं या मदद करना सीखते हैं तो कॉपी करके सीखते हैं, तो ये आप उसकी इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं। प्रिडिक्शन ये कि अच्छा इसका मतलब ये है कि नतीजा ये निकला कि अगर ऐसा किया जाएगा तो बच्चा ये सीखेगा, अगर आप किसी को सलाम करेंगे तो वो जवाब देगा, तो आप आने वाले बिहेवियर को प्रिडिक्ट करते हैं। तो ये भी साइकोलॉजिकल साइंस का एक गोल है कि आप प्रिडिक्ट कर सकें। जैसे मेडिसिन का एक गोल है, पहले वो देखते हैं कि इस बीमारी में क्या सिम्टम्स है, फिर उसकी एक्सप्लेनेशन ढूंढते हैं कि लिवर में कोई एब्सिस बन गया, फिर वो देखते हैं कि अच्छा अगर आइंदा भी वो बैक्टीरिया ट्रैवल करेगा तो एब्सिस बनेगा, तो हमें प्रिडिक्ट करना है कि जब कोई ये इस तरह का पानी पिएगा तो बैक्टीरिया बनेगा और वो फिर ट्रैवल करेगा और ये हो जाएगा। कोरोना में भी इसी तरह आप प्रिडिक्ट करने ही के लिए, डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए करते हैं। तो the last goal क्या हुआ? कंट्रोल करना या मैनेजमेंट करना, चाहे वो हेल्थ हो, डिजीज़ हो, सोशल बिहेवियर हो, एजुकेशनल अचीवमेंट हो, नंबर लेना हो, हादसे हो, टेररिज्म हो, पॉलिटिकल वोटिंग हो, या और बहुत सी चीज़ें जिन्हें हम स्टडी करते हैं। खुशी हो कि ऐसा करने से खुशी मिलेगी, आपने प्रिडिक्ट कर दिया। और अगर पूछना हो खुशी का राज तो अगले किसी लेक्चर में, क्योंकि मुझे पता है कि मैं इसे प्रिडिक्ट कर सकती हूँ कि अगर आप ऐसा करेंगे तो आप खुश होंगे, क्योंकि उस चीज़ से हमेशा सब खुश होते हैं। ये गोल्स को आइडेंटिफाई करने के बाद रिसर्चर चूज़ करता है कि उसने मेथड कौन सा यूज़ करना है, कौन सी अप्रोच यूज़ करनी है, उसकी जो वो चीज़ करना चाहता है उसके लिए क्या अप्रोप्रिएट है उस गोल्स को पूरा करने के लिए। अगर डिस्क्रिप्शन है उसका गोल तो वो क्वालिटेटिव इस्तेमाल करेगा, इंटरप्रिटेशन है तो क्वालिटेटिव और डाटा एनालिसिस क्वांटिटेटिव को मिला के इस्तेमाल करेगा।
अगर वो प्रेडिक्शन करना चाहता है तो वो डेफिनेटली क्वांटिटेटिव करेगा, और जो मैंने आपको रिसर्च की एग्जांपल्स दी हैं वो ज़्यादातर क्वांटिटेटिव थी, लेकिन उनमें मिक्स्ड भी थी, वो वैल्यूज़ वाली जो है वो मिक्स थी। पहले लोगों से पूछते थे, फिर डाटा को क्वांटिटेटिवली दोबारा से और तरह करते थे। अब क्वालिटेटिव की एग्जांपल भी मैंने इस लेक्चर में आपको रेफरेंस दिया है और क्वांटिटेटिव की भी। आपकी असाइनमेंट आगे चल के इसमें से ये होगी कि आप Cross Cultural Psychology में क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव की एग्जांपल्स जो है वो इकट्ठी करें और उसके ऊपर असाइनमेंट करें।